इस कोर्स को देखने के बाद आप सी प्रोग्रामिंग के चैंपियन बन जाएंगे। सी प्रोग्रामिंग का यह Tutorial यूट्यूब पर फ्री में अपलोड किया जाएगा। यह कोर्स उन सभी लोगों के लिए जो सी प्रोग्रामिंग जीरो से लेकर प्रो लेवल तक सीखना चाहते हैं, और इस सी प्रोग्रामिंग का Lecture-1 है। तो मैं यहाँ पर Turbo C plus plus compiler use करूँगा, तो सिंपली आप इसे डाउनलोड कर लीजिएगा और मैं नोटपैड प्लस प्लस भी यहाँ पर यूज करूँगा अपने कोड को राइट करने के लिए। तो सबसे पहले मैं इस वीडियो में थ्योरी पार्ट को कवर करूँगा क्योंकि इस थ्योरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट लेक्चर में आपको कोड भी राइट करना बताऊंगा कि किस तरह कोड को लिखा जाता है सी प्रोग्रामिंग के अंदर। अगर आपको cording का थोड़ा भी आइडिया नहीं है बट फिर भी आप C language को अपने फर्स्ट लैंग्वेज के तौर पर स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हिस्ट्री ऑफ C language से। C language का क्या हिस्ट्री रहा है। तो एक programming language एल्गोल 1958 में आया था और एल्गोल programming language को कन्वर्ट कर दिया गया B C P L programming language में। और फिर से बी सी पी एल का फुल फॉर्म की बात करें तो बी सी पी एल होता है basic कंबाइंड programming language. फिर से B C P L programming language में कुछ इंप्रूवमेंट करके उसको कन्वर्ट कर दिया गया बी programming language में। और जो बी programming language है वो केन थॉम्पसन ने डेवलप किया था। और जो B C P L and B language जो था ये टाइपलेस लैंग्वेज था और ये पूरे ऑल डेटा टाइप को सपोर्ट नहीं करता था। फिर से लास्ट में बी लैंग्वेज को कन्वर्ट कर दिया गया C language में। तो ये रहा हिस्ट्री ऑफ C language. तो अब बात करते हैं C language के बारे में। C language क्या होता है? तो C is a high level language. High level means जो लैंग्वेज को computer बहुत ज़्यादा ईजिली अंडरस्टैंड कर लेता है। तो अब हम कुछ और पॉइंट्स को देखते हैं। तो C is a mother level language. C जो है मदर लेवल लैंग्वेज है और C is structure programming language है और सी प्रोसीजरल लैंग्वेज है। और सी के डेवलपर की बात करें तो डेनिस रिटचे ने C language को डेवलप किया था 1972 में in A T and T Bell Lab U S A. U S A में C language को डेवलप किया था डेनिस रिटचे ने। और A T and T Bell Lab का फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है American telephonic and telegraph lab. So I hope guys कि C language के बारे में कुछ आपको पता चल गया होगा कि C language क्या है। अब हम बात करते हैं फीचर्स ऑफ C language के, कि C language का क्या इंपॉर्टेंस है। तो C language है जो होता है ईजी होता है, ईजी टू लर्न है, सिंपल है। और जो सेकेंड थिंग है ये पोर्टेबल होता है, मतलब मशीन इंडिपेंडेंट है। C language जो होता है मशीन इंडिपेंडेंट होता है। और थर्ड थिंग है कि ये इसका रिच लाइब्रेरी होता है। C language के कंपाइलर में रिच लाइब्रेरी होता है और एक ओपन सोर्स है। ओपन सोर्स मतलब कोई भी इसे सीख सकता है और भी बहुत सारे इसके फीचर्स हैं। सो, अब नेक्स्ट थिंग ये है पढ़ें कि हमें C language को जब हम सीखना है तो हमें कुछ सॉफ्टवेयर्स की नीड होगी, कुछ सॉफ्टवेयर्स की हमें नीड होगी C language को सीखने के लिए। तो सबसे पहला जो सॉफ्टवेयर है वो टर्बो सी प्लस प्लस है, नेटबीन्स है, वी एस कोड है, देव सी है। ये जो है चारों ये है कंपाइलर है, आप, आपके कोड को कंपाइल करने के लिए आते हैं। और एक और चीज़ है नोटपैड प्लस प्लस। मैं सिंपली इस कोर्स में नोटपैड प्लस प्लस का यूज करूँगा अपने सी कोड को लिखने के लिए और उसे मैं टर्बो सी प्लस प्लस में रन कराऊंगा। आप चाहें तो नेटबीन्स में भी रन करा सकते हैं और वी एस कोड में भी। अब बात करते हैं कंपाइलर क्या होता है। मैंने जैसे बताया कि टर्बो सी प्लस कंपाइलर का मैं यूज करूँगा। तो कंपाइलर एक सॉफ्टवेयर होता है जो हमारे सोर्स कोड को, जो हम लिखते हैं उसे मशीन कोड में कन्वर्ट कर देता है। तो जैसे कि आपने कोई सोर्स कोड लिखा, सोर्स कोड लिखा और कंपाइलर उसे कन्वर्ट कर देगा मशीन कोड में, यानी computer के लैंग्वेज में उसे कन्वर्ट कर देगा। जैसे कोई सी फाइल है या dot C P P file है, उसे वो जीरो वन जीरो वन के फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा, मशीन कोड में कन्वर्ट कर देगा। अगर हमें C language में cording करना है तो उस कोड को रन कराने के लिए हमें कंपाइलर की नीड होगी। हम कंपाइलर के थ्रू उस कोड को हम रन कराएंगे। अब नेक्स्ट थिंग हम बात करते हैं कीवर्ड क्या होता है, सी में कीवर्ड क्या है, कीवर्ड क्या होता है। तो जो कीवर्ड होता है वो रिजर्व वर्ड होता है। Keyword is a reserve word. अब रिजर्व वर्ड की बात करें तो रिजर्व वर्ड मीन्स जो वर्ड जो कंपाइलर पहले से प्री डिफाइंड होते हैं, मतलब जिसका मीनिंग पहले से ही कंपाइलर में डिफाइन होता है। Keyword is a reserve word. Reserve word means it is predefined function method in compiler. और कीवर्ड्स 32 टाइप्स के होते हैं C language में। C language के अंदर 32 टाइप्स के कीवर्ड होते हैं। There are 32 keywords in C language. अब फॉर एग्जांपल की बात करें तो इफ़ हो गया, if else हो गया, वाइल कीवर्ड हो गया, do while keyword हो गया, फॉर कीवर्ड हो गया, ब्रेक हो गया, कंटिन्यू हो गया, ये सब कीवर्ड है। सो गाइस आज की इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में आपको cording के बारे में बताऊंगा कि कैसे कोड करते हैं C language में, और मैं आपको नोट्स भी प्रोवाइड करूंगा। मैं अभी नोट्स को प्रिपेयर कर रहा हूं, जब प्रिपेयर हो जाएगा तो मैं आपको नोट्स भी प्रोवाइड कर दूंगा। So thanks for watching this video. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।